यह मुखबते में अशोक इशिता से मिलने उसके क्लिनिक आता है वो इशिता को रमन और शगुन के बीच बढ़ती नजदीकियों के बारे में वान करने की कोशिश करता है लेकिन इशिता उसकी बात सुनने में इंट्रस्टेड नहीं होती वो से रमन और आदी के बीच ना आने के लिए कहती है दूसरी तरफ रमन शगुन और पाठक से मिलता है पाठक उन्हें बताता है कि पुलिस इंस्पेक्टर के पास उस एक्सिडेंट की CCTV फुटेज होगी रमन पाठक को इंस्पेक्टर को ब्राइब करके वो फुटेज लाने के लिए कहता है आदी शगुन से कहता है कि वो रमन और रुही के साथ कुछ टाइम स्पेंट करना चाहता है शगुन भी इस आइडिया से काफी खुश होती है आदी रमन को कॉल करके बताता है कि वो उसके और रुही के साथ एक दिन के लिए पिक्निक पर जाना चाहता है उनके साथ शगुन भी आएगी रमन जब ये बात इशिता को बताता है तो वो शौक्ट रह जाती है इशिता हर्ट फील करती है कि 6 सालों के बाद भी शगुन रमन के लिए इतनी इपॉचंट है इशिता ये सोच सोच कर रोने लगती है